हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। इस वीडियो के ज़रिए मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि मेरे साथ फ्रॉड हुआ है, कहीं आपके साथ भी ऐसा ना हो, इसलिए इस वीडियो को ध्यान से सुनिएगा और अंत तक देखिएगा। फ्रेंड्स, जब मैं दिल्ली में था तो मेरे पास एक कॉल आया। एक लड़का था, पटना ज़िला का लड़का था, मेरा दोस्त ही था, कोई ख़ास दोस्त नहीं था, बस जान पहचान थी उससे। और वो कॉल किया तो बोला कि भाई एक जॉब के लिए बात किया हूँ, ट्रांसपोर्ट का काम है, छः घंटे का बारह हज़ार मिलेगा और बहुत अच्छा काम है। तो हम बोले कि छः घंटे का बारह हज़ार कहाँ पर जाना है? तो बोला कि रांची में हम काम करते हैं, आ जाओ रांची में। तो हम उस पर कहें कि कैसे तुम पर भरोसा कर लें? तो बोलता है कि मैं इस खुद काम को कर, मैं खुद इस काम को करता हूँ, तुम आकर देख सकते हो और इसमें पहले ट्रेनिंग दिया जाएगा और ट्रेनिंग के दौरान सीख जाओगे तो बहुत अच्छा पैसा है इसमें। बस यही बोल बोल रहा था। तो हम सोचे कि फिर हम अपना दिल्ली का काम छोड़ के इसके पास गए, इसके पास गए तो सबसे पहले तो बिहार गए। बिहार जाने के बाद में ये भी लड़का बिहार में ही था, पटना में। तो हम उससे कहले कि चलो साथ में चलते हैं। तो उस लड़के के साथ में जब रांची वहाँ पर पहुँच गया तो वहाँ पर वो बोलता है, वहाँ पर रांची उतरने के बाद जहाँ पर एक काम करता है जिस कंपनी में, वहाँ पर पहुँचने के बाद ये बोलता है कि बीस हज़ार रुपया लगेगा, इंटरव्यू देना पड़ेगा, तभी जॉब लगेगा। तो हम कहें कि बीस हज़ार रुपया लगेगा, बीस हज़ार अब हम कहाँ से लाएँ? तो बोलता है कि बीस हज़ार तो देना ही पड़ेगा, इंटरव्यू देना है तो तभी इंटरव्यू में पास हो गए तभी आपका जॉब लगेगा। तो हम कहें कि चलो ठीक है, दे देते हैं। फिर हमको ये भी बोला कि अगर आप, अगर आपको काम करने का मन नहीं होगा, आपको काम पसंद नहीं होगा तो आपका पूरा पैसा वापस हो जाएगा। तो हम कहें कि चलो और अच्छा बात है, कम से कम मेरा पैसा तो वापस हो जाएगा ना। वो लड़का बोला कि हाँ आपका पूरा पैसा वापस हो जाएगा, आप दस दिन कीजिए, पंद्रह दिन कीजिए, अगर आपको काम पसंद नहीं है तो आपका पूरा पैसा फिर वापस हो जाएगा। फिर उसके बाद मैंने एक दोस्त को कॉल किया, बोला कि भाई ऐसा ऐसा बात है, तो मैंने पैसे का इंतज़ाम तो कर लिया, तुरंत के तुरंत ही इंतज़ाम हो गया। दोस्त से बोला, इंतज़ाम हो गया। फिर उसके बाद इंटरव्यू रूम में गया, वो लेकर गया मेरे को, इंटरव्यू में लेकर गया तो इंटरव्यू के अंदर जाने से पहले ही मेरा फ़ोन ऑफ करवा दिया, फ़ोन ऑफ करवा दिया और बोला कि इंटरव्यू के दौरान आपको फ़ोन ऑफ रखना है और सर जो पूछेंगे उसका जवाब देना है। तो हमसे पाँच क्वेश्चन किया, पाँच में से मैंने तीन का गलत दिया, तीन का आंसर गलत दिया, फिर भी वो हमको सिलेक्ट कर लिया। फिर हमको लगा कि सर हम बोले कि तीन हम गलती कर दिए, क्या हम सिलेक्ट हुए कि नहीं? तो बोलता है कि हाँ आप सिलेक्ट हो गए हैं, आप ट्रेनिंग कीजिए पंद्रह दिन और बीस हज़ार रुपया मांग रहा था। तो हम कहें कि बीस हज़ार रुपया किस काम का लेते हैं? तो बोला कि यहाँ पर रहना खाना फ्री रहेगा और आपको सारी सुविधाएँ दी जाएगी।
और उसी के लिए बीस हज़ार रुपया लगता है और आपको हमेशा के लिए रहना खाना फ्री हो जाएगा। आप जब तक रहिए तब तक इस काम को कर सकते हैं। फिर उसके बाद हम वहाँ पर गए और फिर फिर वो लड़का मेरे को अपने रूम पर लेकर गया। रूम पर जाकर देखा तो वहाँ पर बहुत सारे लड़के थे। वहाँ पर जाते ही सारे लड़के हमको इतना रिस्पेक्ट दे रहे थे, इतना रिस्पेक्ट कि कहने लायक नहीं। सर सर बोलते थे। ऐसा लग रहा था कि जैसे उसके घर का हम पाहुन हैं। पाहुन मतलब समझते हैं ना, जैसे घर का दामाद है, वैसे ही बोलता है। अरे इतना रिस्पेक्ट सर बोलता था, नहाने खाने से लेकर सब कुछ का मतलब ध्यान रखता था। खाने से ध्यान, वहाँ पर खाना सब फर्स्ट दिन खाना खिया, खाया तो दाल भात था और चोखा था। तो दाल दाल में, दाल का पता नहीं, हल्दी का पता नहीं, पानी की तरह दाल था। बस वैसे ही खाना था, खा लिए, चलो, चल, फिर हम कहें कि चलिए कोई बात नहीं, एक दिन का बात है, चलो अगले दिन से अच्छा खाना मिलेगा, कम से कम रहना खाना फ्री है तो। अगला दिन देखते हैं कि सुबह पाँच बजे ही हमको उठा दिया, बोला कि ट्रेनिंग के लिए जाना है। अब ट्रेनिंग के लिए गए तो ट्रेनिंग के लिए गए तो वहाँ पर सिखाया जा रहा था कि कैसे लोगों को धोखा देना है, कैसे लोगों को झूठ बोलकर लाना है, इस कंपनी में जोड़ना है। इतना हमको गुस्सा आ गया कि कहने लायक नहीं है। हमको वो झूठ बोल कर ले गया और उस कंपनी का नाम था Glaze trading India private limited. वो हमको झूठ बोल कर ले गया और वो डायरेक्ट सेलिंग डायरेक्ट सेलिंग का काम था उसमें। पंद्रह दिन ट्रेनिंग था, डायरेक्ट सेलिंग का काम था जो हमको बिल्कुल पसंद नहीं है। हमको पसंद नहीं था, हम नहीं करना चाहते थे। फर्स्ट दिन ही ट्रेनिंग किए, उसके बाद हमको, हम कहें कि हमको जाना है। वो बोलता है कि कुछ दिन रह लो, देख लो, समझ लो, बहुत अच्छा काम है, बहुत अच्छा पैसा है, गरीबी दूर हो जाएगी तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, इस लेवल पर पहुँच जाओगे, उस लेवल पर पहुँच जाओगे, G D level, P D level, ऐसे ऐसे मार बोल रहा था। अब हम कहें कि चलो उसकी बातों पर भरोसा कर लिया, वो हमको इतना ना बोल दिया ना, इतना ना मोटिवेशनल बातें बोल दिया, और वहाँ वही नहीं, सारे लड़के सारे लड़के बोल रहे थे, मतलब ऐसा ऐसा बात बोल रहा था जैसे कि दुनिया के सारे गरीब वहीं पड़े हो, दुनिया के जितने भी गरीब हो सारे वहीं पड़े हो, ऐसे ऐसे बात बोल रहा था सब। हमको बोल के वहाँ पर रोक लिया, हम नहीं गए। फिर फिर दूसरा दिन वही हाल, खाना का देखे तो वही उसमें दाल में हल्दी का पता नहीं चल रहा, नमक का पता नहीं चल रहा है, सब्जी वही आलू सोयाबीन, आलू सोयाबीन। तीन दिन वहाँ पर रहे, तीन दिन, तीन दिन में वही खाना, वही सब्जी, वही दाल, पानी की तरह। अब हमको बहुत गुस्सा आ गया, हम कहें कि भाई हम नहीं रहना चाहते, हमको काम पसंद नहीं है, हम यहाँ लोग। और वहाँ पर ये सिखाया जा रहा है कि माँ बाप को, भाई को, दोस्त को कैसे धोखा देकर पैसे का इंतजाम करना है, बीस हज़ार अगर कोई हाफ पेड किया है, दस हज़ार दिया है तो दस हज़ार और लाओ, नहीं तो सिखाया नहीं जाएगा, नहीं तो काम नहीं करने देगा, ये वो फलान ढान। ट्रेनिंग के लिए बोल रहा था, बोल रहा है कि बिना पैसा का नहीं होगा। हम कहें कि चलो जाए तो कोई बात नहीं।
फिर हम कहें कि हमको भाई काम पसंद नहीं है, हम हम जाना चाहते हैं। फिर वो हमको बहकाने लगा सारे लड़के मिल के वहाँ के। बोल रहा था कि यहीं पर रहो, कहीं नहीं जाना है, तुम रह के देखो, काम करो, सीखो इसको, मतलब झूठ बोलना सीखो, धोखा देना सीखो। बोल रहा है कि यही तो टाइम है दोस्तों को पहचानने का, रिश्तेदारों को पहचानने का, कौन साथ देता है कौन साथ नहीं देता है। मतलब अपने फैमिली के खिलाफ भड़काने का, माँ बाप के भी खिलाफ भड़काने का, झूठ बोल कर लाने का पैसा। पैसा कहीं से उसको बीस हज़ार चाहिए तो चाहिए। लोगों को यही सिखाया जा रहा था। इतना फिर हमको बिल्कुल पसंद नहीं आया। वहाँ पर मानते हैं कि एक जीडी लेवल हो, पीडी लेवल, एलडी लेवल, कोई भी लेवल हो, कोई भी तुम कमाओ, कितना भी कमाओ, तुम कुछ भी करो, हमको पसंद नहीं, हम नहीं करना चाहते। जब हम बोल दिए कि नहीं करना चाहते तो हम जब आ रहे थे वहाँ से, तो जब हमको ये फ्रॉड कंपनी है, फ्रॉड कंपनी फ्रॉड कंपनी नहीं है, जैसे कि अब फ्रॉड लोग हैं वहाँ के, झूठ झूठ बोल कर लेकर जाते हैं लोगों को, बहका कर झूठ बोल कर कि ये काम है वो काम है, इतना पैसा है उतना पैसा है, पैसा वैसा कुछ नहीं है। छः महीना तक रगड़ के खाओ, वही पानी दा पानी भात पानी की तरह दाल और भात। इतना गुस्सा आ रहा है कि हम क्या बताएँ। फिर वहाँ जाने के लिए हमको दे ही नहीं रहा था, दोस्तों के खिलाफ भड़का रहा था, बोल रहा है कि दोस्तों तुम्हारा कोई साथ नहीं देगा, कोई ये नहीं करेगा। हम कहें कि दोस्त के खिलाफ भड़का रहा है, जो वही दोस्त अब तुमको पैसा दिया है, जो पैसा हम जाना जमा किए हैं वही दोस्त ही दिया है मेरा, दोस्तों के खिलाफ भड़का रहा है तुम। फ्रेंड्स, जब जब हम इंटरव्यू दिए थे उस वहाँ पर, तो वहाँ पर वो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट मांग रहा था। बार मैं ओरिजिनल डॉक्यूमेंट हमेशा नहीं लेकर चलता हूँ, और लेकर चलता भी हूँ तो किसी को देता नहीं हूँ। डुप्लीकेट डॉक्यूमेंट दिया, जबकि उस कंपनी में काम करने के लिए अंगूठा छाप भी चलेगा, क्योंकि धोखा देना है, झूठ बोल कर लाना है, कंपनी में जोड़ना है बंदों को। कोई भी कर सकता है, सिखाया जाए उसको, जिसको पसंद होगा वो करेगा, जिसको पसंद नहीं होगा नहीं करेगा। हमको नहीं पसंद था, हम नहीं करना चाहते थे, हम वहाँ पर छोड़ कर आ गए। अब वो बोल रहे हैं कि आपका पैसा नहीं मिलेगा, आप इसमें काम कीजिए, ज़बरदस्ती कर रहा है। दोस्तों के खिलाफ भड़का रहा था कि दोस्त तुम्हारा साथ कौन देगा, ये वो। तो इसी बात पर हम दोस्ती पर एक बात बोलना चाहते हैं। एक स्टेटस पर देखे थे हम, आ, वो शायरी हमको याद है, आप सुनिएगा। हमारे दोस्तों को अपने दोस्तों के जैसा मत समझना कि एक दो चीज़ हो जाएगी या फिर एक दो बात हो जाएगी तो दोस्ती टूट जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। अगर वो एक दो महीना नहीं मिलते हैं या फिर सालों बाद बात भी नहीं करते हैं, अगर वो सालों बाद मिलते हैं तो वैसे ही होते हैं जैसे साल भर पहले थे वो। तो फ्रेंड्स, इन भोसड़ी वालों पर भरोसा करके अपनी पुरानी दोस्ती को तोड़ मत देना।
फ्रेंड्स, मैं इस वीडियो के ज़रिए आप लोगों को यही बताना चाहता हूँ कि आप लोगों के साथ ऐसा कभी ना हो और जल्दी किसी पर भरोसा ना करें, खास करके मार्केटिंग वालों पर। झूठ बोल कर लेकर जाते हैं और किसी पर भरोसा ना करें, पहले उसके बारे में पूरा डिटेल जानकारी कर लें। मेरी तरह आप लोग गलती ना करें कि बिना जाने चले जाएं, जब तक वो बताए ना तब तक जाए ना, पूरा डिटेल्स जानकारी ले लें। और ये Glaze ही कंपनी नहीं, Glaze ट्रेडिंग ही नहीं है, हमारे देश में बहुत सारी ऐसी कंपनियां हैं जो धोखा देकर चलाती है, झूठ बोलकर गरीबों को धोखा देकर। किसी पर भी भरोसा ना करें। बाकी अब आप बताइए कि और मेरा पैसा मेरा पैसा भी गया, टाइम भी गया, और और तो और मेरा एक फ़ोन भी चोरी हो गया वहाँ पर। जियो का फ़ोन था जिसमें हम इक्यानवे वाला नंबर रखते थे, वो फ़ोन भी चोरी कर लिया। कुछ पैसा रखे थे सप्लीमेंट्स के लिए जो मैं पहले जिम करता था, वो भी गया। ना इधर का हुआ ना उधर का हुआ। अब बताइए ऐसे लोगों के साथ क्या करना चाहिए? आप लोग कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद। जाते जाते एक शायरी बोलते जाता हूँ, आप लोग सुने होंगे मुन्ना भैया का डायलॉग, जो भरोसे वाले होते हैं वही भोसड़ी वाले भी होते हैं। तो किसी पर भरोसा ना करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि मेरे साथ जो हुआ वो और किसी के साथ ना हो। फ्रेंड्स, मैं इस वीडियो के ज़रिए यही बताना चाहता हूँ कि उस कंपनी से मेरा पर्सनली कोई दुश्मनी नहीं है। बस यही कहना चाहता हूँ कि झूठे कंपनी या झूठे लोगों पर भरोसा जल्दी ना करें। और इस देश में Glaze ही नहीं, बहुत सारी कंपनियां हैं। Glaze की नाम अलग अलग नामों से चलती है। डायरेक्ट सेलिंग वालों के चक्कर में ना पड़ें, वो आपको फंसा देंगे। जहाँ पर आगे पैसा मांग रहा है वहाँ पर सोच समझ कर ही कुछ पैसा लगाइएगा।